नमस्कार, मेरा नाम है Mohit Choubey और आप देख रहे हैं knowledge Brook. Knowledge Brook में हम एक नया कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं और यह है मध्य प्रदेश का इतिहास, History ऑफ मध्य प्रदेश। यह हमारा पहला लेक्चर होने वाला है और इस लेक्चर में हम पुरापाषाण काल से ताम्रपाषाण युग तक तमाम जो मध्य प्रदेश से जुड़े History के तत्व हैं, जो भी बातें हैं, उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। उम्मीद करते हैं कि यह सीरीज़ आपको अच्छी लगेगी और आप अपनी प्रतिक्रिया अपने लाइक शेयर सब्सक्रिप्शन के साथ ही अपने कमेंट्स के माध्यम से भी देंगे। ये हमारे कुछ सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं जहां आप हमें यूट्यूब, टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं ताकि आपको जो भी वीडियो अपडेट होता है उसकी संपूर्ण जानकारी तुरंत मिल सके। चलिए सबसे पहले हम देखें मध्य प्रदेश के History के बारे में। तो सबसे पहला प्रश्न जो आता है कि इतिहास क्या है, History. तो आम एक सिंपल सी डेफिनेशन हो सकती है कि जो भी आपके पास्ट में हुआ है वह History है, लेकिन यह डेफिनेशन अधूरी है। मतलब हमारे पास्ट में, हमारे अतीत में वह तमाम महत्वपूर्ण बातें जो मानव जाति के ऊपर असर डालती हैं और जिनका वर्तमान में और भूतकाल में भी, मतलब पीछे भी महत्व था, उनका अध्ययन ही History है। मतलब जो भी पीछे घटित हुआ वो हर बात महत्वपूर्ण नहीं होती, सिर्फ महत्वपूर्ण बातों का अध्ययन ही, महत्वपूर्ण घटनाओं का अध्ययन ही इतिहास कहा जाता है। अब इतिहास को मुख्य रूप से तीन प्रकार से बांटा जा सकता है। प्री History, जिसको हम प्रागैतिहासिक काल कह सकते हैं, प्रोटो हिस्टोरिक जिसको हम आद्य ऐतिहासिक काल कह सकते हैं, और हिस्टोरिक मतलब ऐतिहासिक काल। अब प्री History या प्रागैतिहासिक काल की क्या विशेषताएं हैं, तो यहाँ पर हमें किसी भी प्रकार के लिखित सबूत नहीं मिलते, मतलब रिटन एविडेंसेस नहीं मिलते। और इसका एक अच्छा खासा एग्जाम्पल है Stone Age. Stone Age को जब हम पढ़ने बैठते हैं तो हमें वहाँ पे लिखित एविडेंस या लिखित सबूत, साक्ष्य नहीं मिलते। फिर हम आते हैं आद्य ऐतिहासिक काल में, मतलब प्रोटो हिस्टोरिक एरा में। तो प्रोटो हिस्टोरिक काल, प्रोटो हिस्टोरिक दौर है, यह वो है कि जब रिटर्न एविडेंसेस तो मिले, मतलब लिखित सबूत तो मिलते हैं, लेकिन जो वहाँ की भाषा है उसको हम पढ़ नहीं सकते। जैसे कि हम इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में बात करते हैं तो सिंधु घाटी सभ्यता में बहुत सारी भाषाएं मिली, लेकिन उस भाषा को, उस लिपि को अभी तक पढ़ा नहीं गया है। उसके बाद आता है हिस्टोरिक काल, जिसमें रिटर्न एविडेंसेस मतलब लिखित साक्ष्य हैं और उनको हम पढ़ भी सकते हैं, और इसका बेहतर एग्जाम्पल है वैदिक एज। जब हम हिस्टोरिक काल की बात करते हैं या फिर ऐतिहासिक काल की बात करते हैं तो इसको हम आगे तीन तरीके से और विभाजित करते हैं, एंशिएंट, मेडाइवल और मॉडर्न। तो चलिए अभी हम फिलहाल बात करें मध्य प्रदेश की। तो मध्य प्रदेश हुआ करता था गोंडवाना लैंड का हिस्सा, मतलब टेरेसिक काल के दौरान लगभग 200 मिलियन साल पहले की ये बात है। अगर आपका जो ज्योग्राफिकल टाइम लाइन क्लियर नहीं है तो आप हमारा वीडियो देख सकते हैं, आपको उसकी जानकारी जितनी भी ज्योग्राफिकल टाइमलाइन है, जो जो पृथ्वी के ऊपर परिवर्तन हुए हैं उसके ऊपर हमने एक अलग से वीडियो बनाया है। आप चाहें तो knowledge Brook पर ही यह वीडियो उपलब्ध है, उसको जाके देख सकते हैं। चलिए बात करें कि मध्य प्रदेश में गोंडवाना लैंड, तो मध्य प्रदेश गोंडवाना लैंड का हिस्सा था और इसलिए मध्य प्रदेश में ये कहा भी जाता है कुछ जनजातियां भी हैं जो गोंडवाना लैंड से संबंधित हैं, मध्य प्रदेश में जो मिलती हैं। चलिए हम इसकी लोकेशन को समझें कि पहले एक बहुत जो पूरा हमारी पृथ्वी है उसमें एक ही बहुत बड़ा एक महाद्वीप हुआ करता था और एक बहुत बड़ा सागर हुआ करता था। तो ये बहुत बड़ा महाद्वीप था उसको बोला जाता था पेंजिया और एक बहुत बड़ा सागर जिसको कहा जाता था पैंथालाशा। बाद में इन दोनों के बीच में विभाजन हुआ और बात है टेरेसिक काल की, लगभग 200 मिलियन साल पहले की। तब एक लॉरेसिया और एक गोंडवाना दो बड़े भूभागों में यह एक बड़ा पेंजिया विभाजित हो गया और इनके मध्य टेथिस सी का निर्माण हुआ। यह आप देख सकते हैं, ये इक्वेटर है, मतलब वो मध्य रेखा, ऊपर लॉरेसिया, नीचे गोंडवाना। और यहाँ जो एक आप हिस्सा देख रहे हैं ये भारत के जैसा नजर आने वाला हिस्सा जो कि अफ्रीका से जुड़ा हुआ है, यह आगे जाके लॉरेसिया से टकराता है और हिमालय का निर्माण होता है। इसके बारे में भी हमने अपनी वीडियो में डिस्कशन किया है, तो आप वहाँ जाकर जो कि टाइमलाइन का वीडियो है, टाइमलाइन, ज्योग्राफिकल टाइमलाइन, उसको जाकर आप देख सकते हैं। तो यहाँ ये जो प्रायद्वीपीय हिस्सा है भारत का, यहाँ हमारा मध्य प्रदेश स्थापित है और इसलिए मध्य प्रदेश को कहा जाता है कि ये गोंडवाना लैंड का, गोंडवाना भूभाग का हिस्सा है। बात करें सबसे पहले जो हमने प्रागैतिहासिक काल देखा उसमें हमने जाना था कि उसका एग्जाम्पल हमने देखा था स्टोन एज। तो जो पुरा पाषाण, ये पाषाण काल है, यह शुरू होता है लगभग 40 लाख साल पहले से लेके 4000 साल पहले तक, मतलब ईसा पूर्व की बात हो रही है, बिफोर क्राइस्ट की बात हो रही है कि 40 लाख वर्ष बीसी से लेके 4000 वर्ष बीसी तक स्टोन एज को माना जाता है। अब देखो जो पेलियोलिथिक है, मतलब पुरा पाषाण काल, मैं जितने भी शब्द मुझे हिंदी में आते हैं मैं उनको हिंदी में उच्चारण कर रहा हूँ, आप सुन सकते हैं, और मैं पूरा एक्सप्लेनेशन सरल से सरल हिंदी में देने का प्रयास कर रहा हूँ, तो आप आराम से सुनते जाइए और आपको मुझे लगता है हर चीज़ समझ में आ जाएगी। तो मध्य प्रदेश में अगर हम पुरापाषाण काल की बात करें जिसकी आयु है 40 लाख साल पहले से लेके, मतलब चालीस हज़ार, चालीस लाख बिफोर क्राइस्ट, ईसा ईसा पूर्व से लेके 9000 वर्ष ईसा पूर्व तक, जिसमें हमें हैंड एक्स मतलब हाथ की कुल्हाड़ी मिलती है जो कि क्वार्ट्जाइट पत्थर की बनी हुई थी। और जो पेलियोलिथिक काल है या पुरापाषाण काल है, इसके साक्ष्य हमें मिलते हैं बेतवा, नर्मदा, चंबल, सोन, हिरण, पार्वती और वेनगंगा नदी के आसपास से। चलिए एक बार, क्योंकि हमने इन नदियों का नाम लिया है और ये नदियाँ मध्य प्रदेश में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, तो इनके हम एरियाज देख लेते हैं। जो पार्वती नदी है यह सीहोर से निकलती है, बेतवा नदी रायसेन से निकलती है, कुमारगांव रायसेन से, नर्मदा और सोन नदियाँ अनूपपुर अमरकंटक से निकलती हैं। उसके बाद चंबल नदी जानापाव महू इंदौर से निकलती है और वेनगंगा सिवनी से निकलती है। तो ये महत्वपूर्ण नदियां हैं, मध्य प्रदेश की बहुत महत्वाकांक्षी नदियां हैं। तो जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट होंगे जो History के अतिरिक्त भी हमें ज्योग्राफी या इकोनॉमिक्स में महत्वपूर्ण होंगे तो वो हम यहाँ साथ में पैरेलल डिस्कस करते चलेंगे। उसके बाद आता है मीजोलिथिक काल, मतलब मध्यपाषाण काल। मध्यपाषाण काल में मुख्य रूप से इसका नाम मीजोलिथिक इसलिए है क्योंकि यहाँ पे जहाँ ये जो आप पहले वाले जो औजार देख रहे हैं ये कुछ बड़े आकार के औजार हैं जो पेलियोलिथिक काल के दौरान उपयोग किए जाते थे। लेकिन मीजोलिथिक काल में कुछ छोटे औजार, जो हम ये छोटे औजार साइड में देख रहे हैं, इनका उपयोग होने लगा। मुख्य रूप से इनका उद्देश्य यही था कि पहले लोग जो हैं ग्रुप में, मतलब पहले लोगों में ग्रुप में रहने की क्षमता नहीं थी, मतलब पहले लोगों का समाजीकरण अच्छे से नहीं हुआ था, तो बड़े औजारों का वो प्रयोग करते थे और जानवरों को अकेले उनको मारना होता था। लेकिन अब क्योंकि वह ग्रुप में रहने लगे थे और उनका समाजीकरण होने लगा था, तो उनने छोटे नुकीले और सटीक वार करने वाले औजार बना लिए और अब वह ग्रुप में वार करते थे तो सुरक्षित रहते थे, तो छोटे औजारों से भी वो शिकार कर पाते थे। आमतौर पे ये देखा जाता है कि जो मीजोलिथिक काल के औजार हैं उनकी जो साइज़ है वो लगभग पाँच सेंटीमीटर तक ऑन एवरेज मानी जाती है। छोटे टूल्स, छोटे स्टोन टूल्स या छोटे स्टोन पत्थर के औजारों का ये उपयोग करते हैं और इनका भी जो सबूत है वह नर्मदा, बेतवा और चंबल के क्षेत्रों से मिलता है। एक बार फिर नर्मदा और सोन नदी अमरकंटक अनूपपुर से निकलती है, बेतवा नदी कुमारगांव रायसेन से निकलती है और चंबल जानापाव पहाड़ी महू जो कि इंदौर के नज़दीक है वहाँ से निकलती है। चलिए आगे बात करें न्यूलिथिक, मतलब नवपाषाण काल की बात हो रही है और कुछ जो महत्वपूर्ण स्टोन एज से संबंधित मध्य प्रदेश में पाई जाने वाले साइट्स हैं, महत्वपूर्ण प्लेसेस हैं, उनकी बात करेंगे हम। तो न्यूलिथिक जो है ये है सात हज़ार वर्ष पूर्व से लेके तीन हज़ार वर्ष पूर्व तक, मतलब अभी तक हमने जो टाइमलाइन देखी वो चालीस लाख वर्ष ईसा पूर्व से लेके नौ हज़ार वर्ष ईसा पूर्व तक ये था पेलियोलिथिक। उसके बाद हमने देखा मीजोलिथिक जो कि था नौ हज़ार वर्ष ईसा पूर्व से लेके सात हज़ार वर्ष ईसा पूर्व तक, और हम न्यूलिथिक की बात कर रहे हैं जो है सात हज़ार वर्ष ईसा पूर्व से लेके तीन हज़ार वर्ष ईसा पूर्व तक, मतलब थ्री थाउजेंड ईयर्स बिफोर क्राइस्ट। चलिए तो न्यूलिथिक की बात करें तो यहाँ पे शार्प एज टूल, मतलब क्योंकि जितना ज़्यादा नवपाषाण काल की तरफ आते जाएंगे लोगों का समाजीकरण उतना ज़्यादा होता जाएगा, उतना ज़्यादा विज्ञान का विकास होता जाएगा और जो औजार वो यूज़ कर रहे हैं, उपयोग में ले रहे हैं, उनका उतना ज़्यादा वो निखरते जाएंगे। अभी बड़े पत्थरों का उपयोग करते थे, मारना कठिन था, शिकार करना कठिन था। अब वो जान गए कि नुकीली चीज़ों से वार करने पे ज़्यादा आसानी से घात किया जा सकता है, घाव किया जा सकता है, तो अब वो शार्प एज टूल मतलब नुकीले पत्थरों का प्रयोग करने लगे, कुल्हाड़ियों का प्रयोग करने लगे, हंसियों का प्रयोग करने लगे। सिकल मतलब होता है हंसिया, सा आरी जैसे औजारों का प्रयोग करने लगे, और जो कि मुख्य रूप से जैस्पर या काट वाले पत्थरों से बने हुए थे। ये महत्वपूर्ण पत्थर हैं जिनका उपयोग किया जाता था। जैस्पर और काट ये दो प्रकार के पत्थर हैं जिनका उपयोग औजार बनाने के रूप में, औजार के रूप में किया जाता था। यहाँ पे लोगों में एनिमल हस्बेंड्री मतलब पशुपालन शुरू हो गया और जो अपने अच्छे घरों में मतलब पहले से बेहतर घरों में इन्हें रहना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे देखा जाता है कि नवपाषाण काल में लोग जो पोइट्री मेकिंग है मतलब जो मृतभांड हैं या मिट्टी के बर्तन हैं उनका उपयोग करने लगे और यहाँ तक आते आते पका भोजन करने लगे वो और आ, आग का उपयोग करने लगे। यहाँ तक आग का आविष्कार हो गया था। अब कुछ महत्वपूर्ण स्टोन एज की जो साइट्स हैं, जो स्टोन एज जहाँ जहाँ पाए गए हैं मध्य प्रदेश में, जैसे कि एरन, घाड़ी मरेला, उसके बाद जटकारा, जबलपुर, दमोह, नागौद, होशंगाबाद और वगैरह वगैरह। इनके अंदर कई सारी साइट्स हैं और हम एक एक करके जो जो महत्वपूर्ण है उनको तो देखते ही चलेंगे। ये तो एक इंट्रोडक्शन था। चलिए अब देखें कि प्री हिस्टोरिक साइट्स की बात करें, मतलब जो प्री हिस्टोरिक था मतलब पुरापाषाण काल के दौरान पाई जो साइट्स थी, जो जहाँ जहाँ हमें उनकी सबूत मिलते हैं। सबसे पहले आदमगढ़ जो कि होशंगाबाद में पाया जाता है। यहाँ पे मीजोलिथिक साइट जो था, जो मध्य पाषाण काल है, उनसे संबंधित हमें निक्षेप मिलते हैं और ये नर्मदा बैंक, नर्मदा नदी के किनारे पर यह स्थापित है। एविडेंस की बात करें तो यहाँ पे जो हमें गुफाएं मिली हैं वहाँ पे रॉक पेंटिंग मिलती है और रॉक पेंटिंग मिलती है हमें डांसिंग और हंटिंग मतलब नृत्य करते हुए लोगों की और शिकार करते हुए लोगों की। आदमगढ़ एक बहुत महत्वपूर्ण आर्कियोलॉजिकल साइट हो जाती है और इससे संबंधित कई बार प्रश्न भी बनते हैं। इनके डायरेक्ट प्रश्न भी बन सकते हैं कि आदमगढ़ किस काल से संबंधित है, तो हमें याद रखना होगा कि यह मीजोलिथिक मध्य पाषाण काल से संबंधित है और होशंगाबाद में यह स्थापित है। उसके बाद आता है पानरपानी जो कि पचमढ़ी में मिलते हैं और पानरपानी जो क्षेत्र है यहाँ पे मामा भांजा रॉक पेंटिंग्स और जिसको हम पांडव रॉक पेंटिंग्स भी कहते हैं कि मामा भांजा जो केव्स हैं और पांडव केव्स हैं, कई बार इनका नाम बदल के उपयोग किया जाता है। तो पानरपानी यहाँ पे मिलते हैं मामा भांजा रॉक पेंटिंग्स। इनको हम मैप पर देख सकते हैं कि आदमगढ़ और जो पानरपानी है ये दोनों ही होशंगाबाद में हैं और होशंगाबाद में ही एक मध्य प्रदेश का महत्वपूर्ण हिल स्टेशन जिसका नाम है पचमढ़ी, होशंगाबाद में ही पाया जाता है। और यह मध्य प्रदेश का इकलौता हिल स्टेशन है और मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा बारिश भी पचमढ़ी में ही होती है। चलिए आगे बात करें भीमबेटका जो कि रायसेन में स्थापित है। और भीमबेटका महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि महाभारत काल के दौरान के यहाँ पे हमें सबूत मिलते हैं। मुख्य रूप से देखा जाए तो ये सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस में जो रायसेन सीरीज़ है, ये रायसेन जो भीमबेटका है ये सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के अंतर्गत आता है और यह भोपाल से लगभग 40 किलोमीटर की दूर पर स्थापित है। यहाँ पे हमें मिलती हैं पेलियोलिथिक और मीजोलिथिक, मतलब दो काल के महत्वपूर्ण जानकारियाँ हमें इस क्षेत्र से मिलती हैं, मतलब पुरापाषाण काल और मध्य पाषाण काल के सबूत हमें भीमबेटका से मिलते हैं। हम सबूतों की बात करें तो लगभग यहाँ पे 500 गुफाएं हैं और यहाँ पे हमें रॉक शेल्टर्स मतलब पत्थर के जो शेल्टर्स हैं वो मिलेंगे। हमें यहाँ पे हंटिंग और डांसिंग मतलब शिकार करती हुई और नृत्य करती हुई चित्र भी मिलते हैं।
हम रायसेन देख लें तो ये रायसेन है, ये भीमबेटका में मतलब रायसेन में भीमबेटका नाम की जगह स्थापित है और ये भोपाल के नज़दीक है। यहाँ ऊपर हम रायसेन के ऊपर देखें तो विदिशा, रायसेन से बिल्कुल लगा हुआ है सागर और बाजू से है नरसिंहपुर। इस प्रकार सीहोर और ये तमाम जो क्षेत्र हैं ये रायसेन के आसपास पाए जाते हैं। तो याद रखेंगे कि रायसेन में जो मुख्य रूप से हमने दो बातें बोली कि यहाँ पेलियोलिथिक मतलब पुरापाषाण काल और मी-, मीजोलिथिक मध्य पाषाण काल के सबूत हमें रायसेन से मिलते हैं। चलिए आगे बात करते हैं कि प्री हिस्टोरिक रॉक पेंटिंग्स की बात करें कि इस काल की जो मुख्य रॉक पेंटिंग्स हैं जैसे आदमगढ़ होशंगाबाद, रायसेन, भीमबेटका, मारा केव्स सीधी। देखिए हम यहाँ देखें तो आदमगढ़ जो कि हमने होशंगाबाद में देखा है, तो होशंगाबाद हम कहाँ हैं, होशंगाबाद यहाँ, ठीक है। उसके बाद आदमगढ़ के बाद हमने देखा भीमबेटका जो कि रायसेन में है और मारा केव्स जो कि सीधी सिंगरौली जो मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग में स्थापित हैं। ये आप देख सकते हैं कि आदमगढ़ होशंगाबाद में यहाँ पे आप रॉक पेंटिंग्स को देख सकते हैं कि यहाँ पे किस प्रकार इनको बनाया गया है। उसके बाद भीमबेटका, यहाँ पे बहुत सारी केव्स देखी जो भी हमने पीछे ही पढ़ा है, तो इनका कुछ स्ट्रक्चर इस प्रकार से है। और मारा केव्स जो कि सीधी में स्थापित हैं और ये बहुत ज़्यादा ऊंचाई की केव्स नहीं, लेकिन ये एक सीरीज़ में बहुत सारी केव्स देखने को मिलती हैं, मतलब एक पंक्ति में बहुत सारी गुफाएँ देखने को मिलती हैं। यहाँ पे हमें मिलेंगे किस प्रकार के चित्र, उस पर बात कर लें तो हमें यहाँ पे शिकार करते हुए चित्र मिलेंगे, हमें यहाँ पे जानवरों के युद्ध मतलब जानवरों झगड़ते हुए जानवरों के चित्र मिलेंगे, लोगों के मतलब मनुष्यों के झगड़ते हुए चित्र मिलेंगे, लोगों के डांसिंग करते हुए मतलब नृत्य करते हुए चित्र मिलेंगे, पूजा करते हुए चित्र मिलेंगे और जितनी भी अन्य घरेलू गतिविधियाँ होती हैं, डोमेस्टिक एक्टिविटीज़ होती हैं, उनके हमें यहाँ पे चित्र देखने को मिलेंगे। हम कलर की बात करें तो कौन से कलर यहाँ पे यूज़ हुए हैं, तो मुख्य रूप से जो जिन रंगों का प्रयोग हुआ है उनमें है लाल रंग, सफ़ेद रंग, काला रंग, येलो कलर मतलब पीला रंग और ब्लू मतलब नीला रंग। चलिए आगे बात करें कि हथनौरा एक महत्वपूर्ण सीहोर का जो बुदनी, जहाँ से शिवराज सिंह चौहान जी अक्सर चुनाव लड़ते हैं, तो बुदनी में यह स्थापित है। बुदनी तहसील में सीहोर जिले में हथनौरा नाम की जगह की खोज की गई। हथनौरा मुख्य रूप से है यहाँ पर पहला जो प्रायद्वीपीय या दक्षिणी भारत है, यहाँ का पहला जो ह्यूमन एविडेंस है, मतलब दक्षिण एशिया का, दक्षिण भारत के नहीं दक्षिण एशिया का सबसे पहला ह्यूमन एविडेंस हथनौरा से मिलता है। यह नर्मदा वैली मतलब नर्मदा घाटी में यह स्थापित है और यह जो ह्यूमन एविडेंस मतलब मानव कंकाल मिला है यह लगभग पाँच मिलियन साल पहले से लेकर ढाई मिलियन साल पहले तक का है। ये होशंगाबाद से करीब बीस किलोमीटर दूर है, इसलिए कई बार यह कंफ्यूजन भी हो जाता है कि हथनौरा सीहोर में है या होशंगाबाद में। तो बिल्कुल ध्यान रखेंगे कि सीहोर में है और बुदनी जहाँ से मामा जी चुनाव लड़ते हैं, मतलब शिवराज सिंह चौहान जी जहाँ से चुनाव लड़ते हैं, उस डिस्ट्रिक्ट में, ये जो सीहोर के उस डिस्ट्रिक्ट में, सॉरी उस ज़िले में, अरे तहसील में हथनौरा पाया जाता है।
अब इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल प्लेसेस की बात करें, जैसे कि कलशप जो कि उज्जैन में स्थापित है और लगभग यहाँ पे तीन हज़ार साल पुराने सिविलाइजेशन के जो मतलब वहाँ के कल्चर के, सिविलाइजेशन के कल्चर के आ, हमें सबूत मिलते हैं। उसके बाद मतलब ये जो तीन हज़ार साल पुरानी सभ्यता हम अगर देखने की बात करें तो हमें ये मिलेगी उज्जैन डिस्ट्रिक्ट के कलसप नाम की जगह पे। उसके बाद हम आते हैं भीमबेटका जो कि रायसेन में स्थापित है और यह प्री हिस्टोरिक काल के जो हमें सबूत यहाँ पे मिलते हैं। यहाँ पे हमें पांडव की गुफाएं मिलती हैं, मामा भांजा की गुफाएं मिलती हैं। चलिए हम भीमबेटका और रायसेन के बारे में पहले भी देख चुके हैं। उसके बाद हम बात करेंगे त्रिपुरी जबलपुर। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है और यहाँ से हमें सबसे पहले जो सती का एविडेंस है, मतलब सती प्रथा के जो सबूत हैं, सबसे पहले हमें त्रिपुरी जो जबलपुर के पास है यहाँ से मिलते हैं। सॉरी माफ़ करें, त्रिपुरी से नहीं, वो एरन से मिलते हैं। यहाँ पे हम गलत मिस्टेक हो गई। चलिए आगे बात करें त्रिपुरी जबलपुर। उसके बाद लेटेस्ट वैदिक एज के जो सबूत हैं यहाँ से मिलते हैं। Evidence of Mauryan age civilization, मतलब मौर्य काल के सिविलाइजेशन, मतलब जो संस्कृति थी उसकी जानकारी हमें यहाँ से मिलती है। और यह कलचुरीज की कैपिटल हुआ करती थी लगभग दसवीं सेंचुरी में, दसवीं सदी में हम बात करें तो यह कलचुरीज की कैपिटल हुआ करती थी। उसके बाद खालघाट धार में, खालघाट नाम की जगह धार में पाई जाती है और यहाँ पे हमें बुद्धिज़्म मतलब बुद्ध धर्म के सबूत यहाँ से मिलते हैं और ये लगभग 2000 साल पुराना सबूत यहाँ से प्राप्त किए गए हैं। चलिए हम एक बार देख लें कि पवाया जो आगे हम पढ़ने वाले हैं वह ग्वालियर में स्थापित है। ग्वालियर की लोकेशन ये है, ग्वालियर के आसपास मुरैना, भिंड, दतिया, श्योपुर ऐसे तमाम जिले हैं। उसके बाद हम बात करेंगे धार। यहाँ पे हमें खालघर नाम की जगह मिली और जिसके बारे में हमने पीछे ही पढ़ा कि खालघर में जो महत्वपूर्ण सबूत हैं मतलब पुराने काल के, उनके बारे में हमने डिस्कस किया जो लगभग बुद्धिज्म से संबंधित हैं। उसके बाद हम बात करेंगे त्रिपुरी जबलपुर की, जो कि कलचुरीज की कभी कैपिटल हुआ करती थी, कलचुरीज की राजधानी हुआ करती थी और मौर्यन काल के सबूत भी यहाँ पे मिलते हैं। चलिए बात करें पवाया ग्वालियर, जिसको हमने अभी फ़िलहाल मैप में देखा। पवाया यहाँ ग्वालियर में पाया जाता है, मतलब ग्वालियर में स्थापित है। पवाया ग्वालियर की बात करें तो बम among one among the three capital of Bagh dynasty. जो बाघ डायनेस्टी के बारे में हम आगे पढ़ेंगे तो बाघ डायनेस्टी की तीन कैपिटल्स हुआ करती थी, उनमें से एक पवाया ग्वालियर में भी स्थापित थी। यह सिंध और पार्वती नदी के जंक्शन पे, मतलब जहाँ सिंध और पार्वती नदी के जो बैंक हैं उन पर यह स्थापित है, उसके तट पर यह स्थापित है और इसका एंशियंट नेम पद्मावती है। इसका अगर हम पुराने नाम की बात करें तो पवाया को पद्मावती नाम से भी जाना जाता है। चले आगे बात करें निन्नौर विलेज। निन्नौर विलेज, निन्नौर गांव जो सीहोर में पाया जाता है, यह हमें गुप्ता काल के दौरान के सबूत यहाँ से मिलते हैं और यहाँ पे माना जाता है कि plant civilization and good architecture यह फेमस है। इसके प्लांट सिविलाइजेशन, यहाँ का जो सिविलाइजेशन है, यहाँ की जो संस्कृति है वह प्रॉपर प्लांट है और यहाँ का आर्किटेक्चर काफ़ी अच्छा है।
उसके बाद बात करें हम मंदसौर की, तो इसका पुराना नाम दसपुर है और यहाँ पे यशोद वर्मन जो कि मालवा के शासन हुआ करते थे, उनके सबूत हमें मंदसौर से मिलते हैं। याद रखेंगे कि यशोद वर्मन ने मालवा के ऊपर राज किया है और इसके साक्ष्य हमें मंदसौर, जो इसका पुराना नाम दसपुर है, इस क्षेत्र से प्राप्त होते हैं। चलिए हम बात करें मंदसौर की। मंदसौर यहाँ नीमच के बिल्कुल पास और यहाँ राजस्थान से दो तरफ से अपनी सीमा साझा करता हुआ मंदसौर की लोकेशन आप यहाँ देख रहे हैं और यहाँ पे इसका पुराना नाम है दसपुर। उसके बाद निन्नौर जो कि सीहोर में स्थापित है। निन्नौर घिरा हुआ है देवास, शाजापुर, राजगढ़, भोपाल, रायसेन, होशंगाबाद जैसे जिलों से। उसके बाद पिटनगर जो कि खरगोन में स्थापित है, जिसको हम वेस्टर्न निमाड़ या पश्चिमी निमाड़ के नाम से भी जानते हैं और पूर्वी निमाड़ के नाम से हम खंडवा को जानते हैं। फिर त्योथर और बरहट, जिसके बारे में हम बरहुट आगे पढ़ेंगे, और ये सतना में स्थापित हैं और सतना में ये दोनों स्थान काफ़ी महत्वपूर्ण ऐतिहासिक भूमिका निभाते हैं। तो हमने देखा कि मंदसौर का पुराना नाम दसपुर है और यशोद बर्मन जो कि मंदसौर से संबंधित हैं और जिनने मालवा के ऊपर शासन किया। निन्नौर विलेज के बारे में भी हमने जाना कि यहाँ पे गुप्ता काल से संबंधित जानकारियाँ मिलती हैं और यह माना जाता है कि जो निन्नौर गाँव है ये सीहोर में स्थापित है और यह काफ़ी प्लांट, काफ़ी व्यवस्थित बसाया गया शहर हुआ करता था और यहाँ का आर्किटेक्चर, जो यहाँ का आर्किटेक्चर है वह काफ़ी अच्छा है। चलिए हम बात कर रहे थे पिटनगर खरगोन की, जिसको हम वेस्टर्न निमाड़ के नाम से भी जानते हैं। और पिटनगर जो खरगोन है, यहाँ पे हमें बुद्धा से संबंधित, बुद्ध धर्म से संबंधित सबूत मिलते हैं। यह लगभग ढाई सौ, ढाई हज़ार वर्ष पुराना शहर है। और आगे जो त्योथर और बरहट जो सतना में स्थापित हैं, यह अर्बन सिविलाइजेशन मतलब जो शहरीकरण के सबूत हमें यहाँ से मिलते हैं। और ये तीसरे से चौथी सेंचुरी बीसी मतलब बिफोर क्राइस्ट, ईसा के जन्म से लगभग तीसरी चौथी सेंचुरी पहले के, तीसरी चौथी सदी पहले के सबूत हमें त्योथर और बरहट सतना से मिलते हैं। यहाँ पे बरहट स्तूप जो सांची के स्तूप के दौरान के काल का ही बरहट स्तूप जो बुद्ध धर्म से संबंधित है, उसके बारे में भी हमें जानकारियाँ सतना के बरहट स्तूप से, बरहट नाम की जगह से मिलते हैं। चलिए आगे बात करते हैं हम Chalcolithic Age की, मतलब ताम्रपाषाण युग की, जो मध्य प्रदेश से गुजरा है लगभग 2000 वर्ष से लेके 900 वर्ष ईसा पूर्व तक। Chalcolithic Age की बात करें तो ये 2000 से 900 वर्ष ईसा पूर्व तक है और इसको हम कहते हैं कॉपर एंड Stone Age, मतलब जो यहाँ पे पत्थरों का भी उपयोग भी होता था और कॉपर का मतलब तांबे का उपयोग भी होता था। यहाँ पे मेनली कंसंट्रेटेड अराउंड मालवा, जो मालवा क्षेत्र है इसके आसपास चालकोलिथिक काल के हमें सबूत काफ़ी देखने को मिलते हैं। बात करते हैं हम क्या था, क्या था एक महत्वपूर्ण चालकोलिथिक साइट है, मतलब ताम्रपाषाण युग की एक महत्वपूर्ण साइट है और जो कि उज्जैन में स्थापित है। यह छोटी सिंध के तट पर स्थापित एक महत्वपूर्ण जगह है। यह ओल्डेस्ट टाउन है, लगभग बहुत पुराना यह शहर हुआ करता था, लगभग 2000 से लेके 1300 वर्ष ईसा पूर्व तक। और यहाँ पे जो इकोनॉमी थी, यहाँ की जो अर्थव्यवस्था थी, यह मुख्य रूप से कृषि अर्थव्यवस्था थी। और गुप्ता पीरियड जो लगभग 400 एडी आफ्टर एनो डोमिनी, मतलब 400 ईस्वी तक, यहाँ पे हमें गुप्ता, बाद में हम देखेंगे जो आगे गुप्ता एज पढ़ेंगे, गुप्ता काल के बारे में पढ़ेंगे, तो गुप्ता शासकों ने यहाँ पे लगभग 400 ईस्वी के दौरान शासन किया।
बारहमिहिर एक बहुत बड़े एस्ट्रोलॉजर थे, मतलब भूगोल शास्त्री थे। तो इनका जन्म यहाँ पे बारहमिहिर का जन्म क्या था उज्जैन के निकट हुआ है। एविडेंसेस की बात करें, कुछ महत्वपूर्ण सबूतों की बात करें तो यहाँ पे हमें प्राप्त होती है कॉपर एक्स मतलब तांबे की कुल्हाड़ी। यहाँ पे हमें कॉपर की क्लेव्स मतलब जो छीलने के लिए जिन चीज जिन औजारों का उपयोग किया जाता है वो भी यहाँ से हमें प्राप्त होते हैं। और कुछ एनिमल स्ट्रक्चर्स और टेराकोटा मतलब जो मिट्टी के वो बनाए जाते हैं खिलौने, उनके हमें सबूत यहाँ से मिलते हैं, जो कि मिट्टी और कॉपर मतलब तांबा दोनों के यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। तो मतलब इस क्षेत्र से जो मुख्य सबूत हैं वह यही कि हमें तांबे की कुल्हाड़ियाँ और छीलने वाले औजार मिलेंगे और जानवरों के जो खिलौने हैं मतलब जो छोटे बच्चे खेलते हैं वो हमें मिट्टी के और कॉपर के बने हुए इस क्षेत्र से मतलब तांबे से बने हुए इस क्षेत्र से प्राप्त होते हैं। आगे बात करें, इनका हम लोकेशन देख लें, जैसे कया था और जो उज्जैन में स्थापित है, उज्जैन की लोकेशन ये है जो कि रतलाम और आगर मालवा, शाजापुर, देवास, धार और इंदौर जैसे क्षेत्रों से घिरा हुआ है। फिर हम नवदा टोली की बात करेंगे। नवदा टोली जो कि खरगोन में स्थापित है और खरगोन की लोकेशन ये है, खंडवा इसके आगे है जिसको हम ईस्टर्न निमाड़ के नाम से जानते हैं और खरगोन को हम वेस्टर्न निमाड़ या पश्चिमी निमाड़ के नाम से जानते हैं। हम आगे बात करेंगे एरन। एरन जो कि सागर में स्थापित है। सागर घिरा हुआ है दमोह, विदिशा, रायसेन, अशोकनगर, छतरपुर और ऐसे ही तमाम महत्वपूर्ण जिलों से। चलिए बात करें एरन, जिसको हम अर्निकी नाम से भी जानते हैं। यह लगभग 2000 वर्ष से लेकर 700 वर्ष ईसा पूर्व के सबूत यहाँ से मिलते हैं और यह एक गुप्ता काल के दौरान, जो बाद में गुप्ता काल होगा यहाँ पे, गुप्ता वंश के शासन काल में ये काफ़ी फ्लरिश्ड जगह थी, काफ़ी विख्यात जगह रही है। यहाँ से हमें पहला एविडेंस मिलेगा सती का, जो हमने गलती से पीछे जबलपुर के बारे में बोल दिया था। तो यहाँ हमें सबसे पहला जो एविडेंस है वह हमें गुप्ता काल का एरण से मिलता है, एरण सागर से मिलता है। गुप, गुप्ता वंश के एक बहुत बड़े कमांडर हुआ करते थे, जिनकी मौत के बाद उनकी पत्नी को यहाँ पे सती किया गया था, जिसके सबूत हमें एरण से मिलते हैं। और इससे हमें यह भी पता चलता है कि सागर क्षेत्र तक गुप्ता साम्राज्य का विस्तार था। एविडेंस की बात करें, सबूतों की बात करें तो यहाँ से हमें एक बार फिर copper axe, round gold coins, यहाँ पे हमें गोल सोने के सिक्के मिलेंगे, तांबे की कुल्हाड़ियाँ मिलेंगी, टेराकोटा मिलेगा, मतलब वही जो हमने बोले मिट्टी के खिलौने। हमें ब्लैक और रेड वेयर्स मतलब काले लाल मृदभांड मिलेंगे और पेंटेड वेयर्स मिलेंगे और चित्रित मृदभांड मिलेंगे। आगे बात करें नवदा टोली जो कि खरगोन वेस्टर्न निमाड़ का पार्ट है। फिर से एक बार हम खरगोन के पास पहुंच गए। नवदा टोली जो खरगोन में है और ये बैंक ऑफ नर्मदा, नर्मदा के तट पर स्थापित है और इसके सबूत जो ये महत्वपूर्ण साइट है यह 1660 बीसी बिफोर क्राइस्ट मतलब ईसा के जन्म के पूर्व, ईसा पूर्व के हमें सबूत मिलते हैं। एविडेंसेस की बात करें, सबूतों की बात करें तो हमें यहाँ पे कॉटेज मिलेगा, मतलब एक निवास मिलेगा जो कि राउंड है और रेक्टेंगुलर, दोनों तरीके के यहाँ पे हमें कॉटेजेस मिलते हैं जो कि मिट्टी से बने हुए होते हैं।
चूल्हा जो कि ब्रिक स्टोव कहते हैं, मतलब जो हम घरों में यूज़ करते हैं, गाँवों में यूज़ होता है चूल्हा जिसमें हम खाना पकाते हैं, उसके सबूत हमें यहाँ से मिलते हैं। यहाँ हमें लकड़ी की गाड़ी मिलती है, वुडन कार्ट मिलती है, ब्लैक और रेड वेयर मतलब ला, लाल काले मृदभांड मिलते हैं, कॉपर स्टोन टूल्स मतलब ताम्र और पत्थर से बने हुए औजार मिलते हैं, वीट कल्टीवेशन और ग्राम कल्टीवेशन के यहाँ से हमें सबूत मिलते हैं। आगे बात करें आवरा, मंदसौर और धंगवाला उज्जैन। तो आवरा की बात करें जो कि मंदसौर में स्थापित है, यह था contemporary to Maheshwar, Navdatoli and Nagda. आगे हम महेश्वर, नवदाटोली, नागदा इनके विषय में भी पढ़ने वाले हैं। तो जो ये आवरा है यह इनके समकक्ष हुआ करता था, इन शहरों के समकक्ष इसका विकास हुआ। ये चालकोलिथिक साइट का एक महत्वपूर्ण केंद्र है और यहाँ पे जो ताम्रपाषाण काल है इससे लेके गुप्ता काल तक के सबूत देखने को मिलते हैं। एविडेंसेस की बात करें तो हमें यहाँ पे पेंटेड मतलब चित्रित लाल काले जो भी ग्रे ग्रे मतलब वे, वेयर्स हैं मतलब मृदभांड हैं वो मिलेंगे, और ग्रे वाइट वेयर्स मिलेंगे मतलब जो ग्रे और सफ़ेद कलर के, भूरे और सफ़ेद कलर के मृदभांड मिलेंगे। उसके बाद आते हैं हम दंगवाल उज्जैन में स्थापित है, जिसको रिसेंटली एक्सकवेट किया गया नाइनटीन नाइन्टीज़ में, बहुत ही रिसेंट, बहुत ही नज़दीक इसको फिलहाल ही खोजा गया है और यह बत्तीस किलोमीटर दूर है उज्जैन से। दंगवाल उज्जैन जगह का नाम और लोकेशन याद रखेंगे, और उन्नीस सौ नब्बे के दौरान इसको खोजा गया, नज़दीक ही खोजा गया, इसलिए महत्वपूर्ण है। आवरा मंदसौर, मंदसौर ये यहाँ स्थापित है, ये रहा आवरा। उसके बाद दंगवाल और नागदा जो दोनों ही उज्जैन की महत्वपूर्ण साइट्स हैं, तो यह उज्जैन, यह नाग, उज्जैन में ही दोनों स्थापित हैं। उसके बाद खेड़ीनामा होशंगाबाद, खेड़ीनामा होशंगाबाद है, इसके बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं। चलिए बात करें नागदा उज्जैन। तो उज्जैन में यहाँ क्या मिलेगा, बैंक ऑफ चंबल, ये चंबल नदी के किनारे जो नागदा है यह स्थापित है और इसके एविडेंस मिलेंगे हम माइक्रोलिथ्स मतलब छोटे छोटे पत्थर और ग्रे पॉटरीज मतलब जो मृदभांड हैं या जो पॉटरीज हैं छोटी छोटी यहाँ पे देखने को मिलती हैं। उसके बाद खेड़ी नामा की बात करें जो कि होशंगाबाद में स्थापित है, ये चालकोलिथिक साइट है, एक महत्वपूर्ण चालकोलिथिक साइट है और ये लगभग पंद्रह सौ बिफोर क्राइस्ट मतलब ईसा पूर्व के यहाँ पे सबूत मिलते हैं। उसके बाद आज़ाद नगर मूसाखेड़ी जो कि इंदौर का एक महत्वपूर्ण साइट है, इंदौर की लोकेशन हम देख लें, इंदौर यहाँ इस मैप में नहीं दिख रहा है, आगे हम इसको अगले मैप में देखेंगे। तो इंदौर जो है यहाँ पे एक चालकोलिथिक साइट या ताम्रपाषाण युग का एक महत्वपूर्ण सबूत यहाँ से मिलता है और इंदौर में ही मौजूद है आज़ाद नगर मूसाखेड़ी, इंदौर के ही हिस्से हैं ये, यहाँ पे हमें इसके सबूत मिलते हैं, मतलब इंदौर शहर के भीतर ही हैं ये प्लेसेस। उसके बाद अदर जो और महत्वपूर्ण चालकोलिथिक साइट की बात करें तो ये जैसे एमपी के देखें महेश्वर, यहाँ पे हमें ताम्रपाषाण काल के सबूत मिलते हैं, विदिशा में मिलते हैं, उज्जैन तो हमने देखा ही है, शाजापुर में मिलते हैं, इंदौर अभी हमने देखा, आज़ाद नगर मूसाखेड़ी, उसके बाद नीमाड़ देखा हमने, eastern Nimar, western Nimar, western Nimar Khargone में हमें काफ़ी सारे चालकोलिथिक साइट पुरापाषाण काल के सबूत मिले। उसके अतिरिक्त धार में, जबलपुर में हमें देखा त्रिपुरी और उसके बाद भिंड में। चलिए आगे बात करें कुछ महत्वपूर्ण जो साइट्स हैं, महत्वपूर्ण जगह है और उनसे रिलेटेड आर्कियोलॉजिस्ट। सबसे पहले हथनौरा सीहोर, जिसमें हमें नरकंकाल मिला और जिसको माना जाता है कि यह सबसे पुराना, जो कि साउथर्न एशिया का सबसे पुराना नरकंकाल है और यह अनुर अरुण सोलंकिया के द्वारा खोजा गया। नाम याद रखेंगे अरुण सोनकिया, जिनने इसको खोजा है। यह डेट है पाँच दिसंबर उन्नीस सौ बयासी को। फिर आते हैं हम भीमबेटका, जो कि रायसेन में स्थापित है। यह नर्मदा घाटी का ही क्षेत्र है और यहाँ पे हमें भीमबेटका में जो रायसेन में है काफ़ी सारे जो शैल चित्र हैं वह देखने को मिलते हैं और इसकी खोज करती है, खोज की गई है वी एस वारंकर जी ने और इनने इस यह खोज की थी उन्नीस सौ अंठानवे अंठावन में, नाइनटीन फिफ्टी एट में। और फिलहाल ही शिवराज सिंह चौहान जी ने वी एस वारंकर जी के जन्मदिवस पर जन्म उनके लिए याद किया था। और आप वी एस वारंकर के ऊपर हमने एक वीडियो बनाया है इस मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स में, तो आप मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स को भी इस तरीके से फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद आदमगढ़ की बात करें जो कि होशंगाबाद में स्थापित है, यह भी नर्मदा घाटी का हिस्सा है और यहाँ पे भी हमें माइक्रोलिथ्स मतलब छोटे पत्थरों के सबूत मिलते हैं और इसको मनोरंजन घोष जी ने खोजा था और यह खोज हुई थी उन्नीस सौ बाईस में। तो उम्मीद करते हैं कि मध्य प्रदेश से जुड़े आपको एंशिएंट हिस्ट्री के कुछ महत्वपूर्ण पार्ट हमने कंप्लीट किया, जो कि चालकोलिथिक काल तक मतलब पुरा पाषाण का, ये ताम्र पाषाण काल तक हमने मध्य प्रदेश की हिस्ट्री को देखा। आगे हम एंशिएंट हिस्ट्री से स्टार्ट करेंगे और इसी प्रकार मध्य प्रदेश की तमाम हिस्ट्री को हम कंप्लीट करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और ज्ञानवर्धक सिद्ध हुआ होगा। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए knowledge Brook. और आपको इस वीडियो का लेक्चर का जो पीडीएफ है वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, तो वहाँ जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद और देखते रहिए knowledge Brook.